यह जूठी जंड का द्रखत है जो जूठी शमी कहिए असल शमी तो यह नहीं है लेकर फाल्स मेस्कॉई ट्री इसको कहा जाता है और इसके उपर अभी अभी हम देख रहे हैं कि बहुत से जो हैं हमारे ब्लैक एंट्स जो मुकोडे इसको कहते हैं वो भी बहुत इस पे लगे हुए हैं क्योंकि इसके जो फूल हैं फूलों में कुछ थोड़ा सा स्वीट हनी सेक्रेशन रहती है जिसके उपर के किसम के जो कीडे हैं वो पलते हैं वाइट ब्लैक एंट्स के साथ ही इसके उपर के काटरपेलर भी हम देख रहे हैं और यह बाई पिनेट पत्ते हैं जो इसमें फिलावर रहे हैं फिलावर्स आप देख सकते हो यह रही है आपए यह किगों को भी रोपित कर सकते हैं लेकर उस Setting एक कापी सिंग ट्री है मार अगर इसको काट दिया जाए तो यह खुद भुखुद इसकी नई शूर्स आ जाती है तो इसको जोदपूर में राजस्तान में सबसे पहले जब बहां पे डैजर्ट था और उसको ग्रीन करने के लिए इस पर्टिकल ट्री को शमी को जंड को इतना क्लोणाईज कर जाता है कि इस इजब इस तो यह एलियन स्पीशीज है इंडिया का अपना नेटीव प्लांट नहीं है इसके बरक्ष जो सही शमी है जो सको प्रासों पिस सिंडरेगों कहते हैं वो जो है हमारा नेटीव टू इंडिया है और वो जो शमी का द्रखत ज नाजोदपुर के बगल में एक गाउं था जिसको बोलते थे खेजडली गाउं और बहां पे 363 लोगों ने अपनी बलीदान दिया था जब इस पेड को काटने के लिए राजा को हुकम हुआ था लेकिन यह बाला जो है इंटोड्यूजड शमी यह हमारा नहीं है यह सौदी र चुका है और जम्मू में भी इस पेड को हम देखते हैं और यह पंजबक्तर का जो मंदिर है बहां पे भी इसको शमी करके ही लगाया गया है लेकन जो वास्तविक शमी है वो हटके होता है अलग होता है लेकन जो शमी है उसके फलियों को भी बहां राजेस्तान में काफी च जूली फ्लोरा है जहां प्रासोपस काई लेंसीज है और वो जो रियल शमी है वो प्रासोपस हमारा साइनर एरिया है तो यह दोनों का फर्रक है